हमारा आज का टॉपिक पृथ्वी का ऊष्मा बजट है। जैसा कि बजट वर्ड के आते ही लेखा जोखा की बात होती है, तो सूर्य से प्राप्त होने वाली ऊर्जा और पृथ्वी से वापस लौटने वाली ऊर्जा का लेखा जोखा या जो हिसाब है उसे पृथ्वी का ऊष्मा बजट कहते हैं। पृथ्वी के ऊष्मा बजट जो कॉन्सेप्ट है उसको समझिए कि क्या है। बहुत सिंपल से कॉन्सेप्ट है इसमें। पृथ्वी सूर्य से जितनी ऊष्मा प्राप्त करती है उतनी ही ऊष्मा का वो त्याग कर देती है, इसलिए पृथ्वी पर औसत तापमान एक जैसा बना रहता है। अब पृथ्वी जो सूर्य से आने वाला ऊष्मा है उसका ना तो संचय कर सकती है और ना ही उसमें कोई कमी कर सकती है। और जब वो इस प्रक्रिया को अपनाती है, ना तो वो संचय कर पा रही है और ना ही कमी कर पा रही है, तो वह अपने तापमान को संतुलित रखती है। और तापमान संतुलित कब रह सकता है? ऐसा तभी संभव है जब सूर्य विकिरण द्वारा सूर्य ताप के रूप में प्राप्त ऊष्मा एवं पार्थिव विकिरण द्वारा अंतरिक्ष में संचरित ताप बराबर हो। मतलब पृथ्वी द्वारा प्राप्त सूर्याताप और उसके द्वारा छोड़े जाने वाले पार्थिव विकिरण के लेखा जोखा या खाते को ushma budget कहते हैं। ushma budget को समझने के लिए सबसे पहले दो तथ्य, सूर्याताप इंसुलेशन और पार्थिव विकिरण या टेरेस्ट्रियल रेडिएशन को समझना आवश्यक है। तो पहले हम सूर्याताप को समझ लेते हैं। सूर्याताप क्या होता है? सूर्याताप को हम कह रहे हैं इंसुलेशन। इंसुलेशन का मतलब होता है इनकमिंग सोलर रेडिएशन, मतलब सूर्य से आने वाली किरणें या सूर्य से आने वाली ऊष्मा। तो पृथ्वी तक पहुंचने वाली सूर्य की ऊष्मा को सूर्याताप कहते हैं। और यह जो ऊर्जा है सूर्य से निकलकर पृथ्वी तक पहुंचती है वो लघु तरंगों के रूप में तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से पृथ्वी तक पहुंचती है। और ये लघु तरंगों के लिए रूप में इसलिए निकलती है क्योंकि जो चीज़ जितनी गर्म होती है वो ऊर्जा का विकिरण उतनी छोटी तरंगों के रूप में या लघु तरंगों के रूप में करती है। अब पार्थिव विकिरण क्या होता है हम इसको समझ लेते हैं। पार्थिव विकिरण पृथ्वी लघु तरंगों के रूप में जो सूर्य से आने वाली ऊष्मा का अवशोषण करती है एवं पुनः इस अवशोषित ऊष्मा को दीर्घ तरंग के रूप में विकिरित करती है, उसको पार्थिव विकिरण कहते हैं। पृथ्वी द्वारा प्राप्त प्रवेशी सौर विकिरण जो लघु तरंगों के रूप में होता है पृथ्वी की सतह को गर्म करता है और पृथ्वी स्वयं गर्म होने के बाद एक विकिरण या रेडिएशन बॉडी में कन्वर्ट हो जाती है और और वायुमंडल में दीर्घ तरंग के रूप में ऊर्जा का विकिरण करने लगती है। वायुमंडल के गर्म और ठंडा होने के अनेक प्रक्रियाएं होती है। इसमें चालन, कंडक्शन एक महत्वपूर्ण फैक्टर होता है। तो ये चालन किस तरीके से काम करता है या ये फैक्टर किस तरीके से इफेक्टिव होता है इसको समझ लीजिए कि जब सूर्य से आने वाले सौर विकिरण के बाद पृथ्वी एक रेडिएशन बॉडी के रूप में कन्वर्ट हो जाती है और इसमें से वायुमंडलीय परतों में दीर्घ तरंगों के रूप में ये ताप का संचरण करने लगती है। तो पृथ्वी के संपर्क में जो नीचे वायुमंडल का जो निचली निचली वायु वाले हिस्सा होता है वो धीरे धीरे गर्म होती है और निचली परतों के संपर्क में आने वाली वायुमंडल की ऊपरी परतें भी गर्म हो जाती हैं। तो निचली परत और ऊपरी परत की जो गर्म होने की प्रक्रिया हो रही है उसको हम कंडक्शन कहते हैं। जो कंडक्शन है वो कब हो रहा है? ये तभी होता है जब दो असमान ताप वाले पिंड एक दूसरे के संपर्क में आते हैं। तो गर्म पिंड से ठंडे पिंड की ओर ऊर्जा का प्रवाह चलता है और ये प्रवाह कब तक चलता रहता है? जब तक दोनों पिंडों का तापमान एक समान नहीं हो जाता या इन दोनों के बीच में संपर्क नहीं टूट जाता। तो वायुमंडल की निचली परतों को गर्म करने में कंडक्शन की महत्वपूर्ण भूमिका है। इस प्रकार हम देखते हैं वायुमंडल पार्थिव विकिरण द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से गर्म होता है, ना कि सीधे सूर्यताप से। पृथ्वी का ऊष्मा बजट इस टेबल में मैंने बताया आपको, और सूर्य से प्राप्त होने वाले सौरिक विकिरण को हमने 100 यूनिट्स मान लिया। ये देखिए मैंने 100 इकाइयाँ लिखा हुआ है और इस 100 यूनिट्स में से प्रकीर्णन तथा परावर्तन द्वारा नष्ट सौरिक विकिरण, वायुमंडल द्वारा अवशोषित या पृथ्वी के धरातल द्वारा अवशोषित जितना भी रेडिएशन है वो, और पृथ्वी द्वारा इकाई कितने सीधे अंतरिक्ष में वापस विकृत होने वाला ऊर्जा और वायुमंडल द्वारा विकृत या अवशोषित होने वाली ऊर्जा या स्वयं वायुमंडल के द्वारा अवशोषित होने वाली जितनी भी ऊर्जा है उसको इस टेबल में हमने पूरा बताया है कि कितने कितने यूनिट्स का कहाँ कहाँ पर विकिरण होता है या परावर्तन होता है या अवशोषित होती है। तो ये टेबल है, इसी टेबल को अब हम डायग्राम में समझेंगे। तो यहाँ पर बस सिर्फ इतना सा ध्यान रखिए कि सूर्य से प्राप्त होने वाले जितने भी सौरिक विकिरण हैं वो हमारे पास कितने हंड्रेड यूनिट्स है। अब इसी को मैं डायग्राम में आपको समझा देती हूँ। जो heat budget हमने अभी टेबल में देखा है, अब उसको हम डायग्राम में समझ लेते हैं। और इस डायग्राम को आप ध्यान से देखिए, डायग्राम के तीन पार्ट हैं। पहला एक तो स्पेस है, ये अंतरिक्ष, दूसरा पार्ट जो इसका है वो वायुमंडल एटमॉस्फेयर, और तीसरा जो पार्ट है इसमें अर्थ सरफेस या पृथ्वी की सतह। अब इसमें जो 100 यूनिट्स हैं सूर्य से पृथ्वी को प्राप्त हो रही हैं, उसका देख लेते हैं कि इस किस प्रकार से उसका वितरण है। यहाँ पर मान लीजिए वायुमंडल की सबसे ऊपरी सतह पर प्राप्त होने वाली ऊष्मा की यूनिट 100 है, इसमें से 35 यूनिट्स जो हैं धरातल पर पहुंचने से पहले ही अंतरिक्ष में परावर्तित हो जाते हैं। इस परावर्तित होने वाले विकिरण को अगर हम समझें तो वो इस प्रकार से है। अगर मैं बोलूँ ये बादलों से, अगर ये देख लीजिए बादल, यहाँ बादलों से परावर्तित कुल ऊष्मा कि, की कितनी यूनिट है, 27 यूनिट। और डस्ट पार्टिकल से अगर सौरिक विकिरण जा रहा है तो वो कितना है, उसकी यूनिट कितनी है? छः। और बर्फ़ से पृथ्वी के हिमाच्छादित क्षेत्रों में या बर्फ़ से ढकी ऊंची पहाड़ियों से परावर्तित होने वाली यूनिट्स दो हैं। तो इस प्रकार से अगर इसको हम देख लें तो इस प्रकार से कुल परावर्तित होने वाली यूनिट्स कितनी हो गई? थर्टी फाइव यूनिट्स। ये तीनों को अगर हम मिला लेते हैं तो ये थर्टी फाइव यूनिट्स हो जाती हैं। तो सूर्य से विकीर्ण कुल ऊष्मा का पैंतीस प्रतिशत या पैंतीस यूनिट अपने मूल रूप से ही शून्य में लौटा दिया जाता है। ये एनर्जी जो है पृथ्वी पर पहुंचने से पहले ही, देख लीजिए, पृथ्वी पर पहुंचने से पहले ही रिफ्लेक्ट हो गई, रिफ्लेक्ट होकर वापस चली गई और इस एनर्जी का कोई उपयोग नहीं होता। सौर विकिरण की यह परावर्तित 35 यूनिट्स जो है, यही मात्रा जो है ये पृथ्वी की एल्बिडो कहलाती है। पृथ्वी की एल्बिडो मतलब एल्बिडो ऑफ द अर्थ कितनी हो गई? Albedo of the earth 35 units हो गई यहाँ पर। सामान्यतः एग्जाम में ये एल्बिडो के ऊपर क्वेश्चन आता है। तो सौरिक ऊर्जा की इसमें एक चीज़ और समझ लीजिए कि सौरिक ऊर्जा की ये जो 35% का भाग है, इसका वायुमंडल तथा पृथ्वी को गर्म करने में को, कोई योगदान नहीं होता है और ये ऐसी की ऐसी वापस चली जाती है। और एक चीज़ और समझ लीजिए कि एल्बिडो जितना ज़्यादा होगा तापमान में उतनी गिरावट आएगी और एल्बिडो अगर कम होगा तो तापमान में वृद्धि होगी। ये किस तरीके से हो रहा है? अगर एल्बिडो ज़्यादा है मतलब पृथ्वी तक के सौर विकिरण पहुंच ही नहीं रहा है और वायुमंडल से ही रिफ्लेक्ट होकर स्पेस में चला जा रहा है, तो क्या हो रहा है कि पृथ्वी के सतह तक के कम तापमान पहुंच रहा है तो वहाँ पर तापमान में गिरावट होगी। अगर एल्बिडो कम है तो इसका मतलब क्या है कि पृथ्वी की सतह तक के ज़्यादा तापमान पहुंच रहा है तो पृथ्वी की सतह पर तापमान में वृद्धि होगी। अब यहाँ पर 100 में से 35 यूनिट जो है ये यूज़ हो गई, तो अब हमारे पास 65 यूनिट्स बची है। अब 65 यूनिट्स को समझते हैं कि इस बची हुई ऊष्मा की 65 यूनिट्स में से किस तरीके से सौरिक विकिरण का वितरण हो रहा है पृथ्वी की सतह पर। अब बची हुई जो 65 यूनिट्स में से 14 यूनिट्स जो हैं, ये वाली आपको दिख रही है, ये वायुमंडल द्वारा, और 51 यूनिट्स, ये जो 51 यूनिट्स दिख रही हैं ये पृथ्वी द्वारा अवशोषित कर ली जाती हैं। तो 14 plus 51 is equal to कितना हो गया, 65 यूनिट्स हो गई है। अब जो ऊष्मा की इस मात्रा को प्रभावी सौर विकिरण या इफेक्टिव सोलर रेडिएशन कहा जाता है। इस प्रकार सूर्य से प्राप्त होने वाली ऊष्मा के छोटे से अंश का भी लगभग आधा भाग ही पृथ्वी पर पहुंच पाता है, मतलब ये 51% उसका आधा भाग है, उस वो भी एक बहुत छोटी सी यूनिट है। अब ये जो 51 यूनिट्स है, 65 में से जो 51 यूनिट है, इसको हम समझ लेते हैं कि ये किस तरीके से हैं। पृथ्वी द्वारा अवशोषित जो 51 यूनिट्स पार्थिव विकिरण या रेडिएशन के रूप में शून्य में लौटा दी जाती हैं।
इसमें से 51 यूनिट्स में से अगर हम बोलें ये 51 यूनिट, ये यहाँ पे मैंने बताया आपको, ये 51 यूनिट्स में से 17 यूनिट सीधे स्पेस में चली जाती है, ये दिखा दिया हमने, ये 17 यूनिट जो हैं ये सीधे स्पेस में चली गई हैं और 34 यूनिट्स जो हैं ये ये वायुमंडल आप देख रहे हैं, तो ये वायुमंडल द्वारा अवशोषित कर ली जाती हैं। तो अगर यहाँ पे मैं बोलूँ 17 plus thirty four is equal to कितना हो गया, 51। तो ये 51 का हिसाब आ गया आपका कि ये 51 यूनिट्स कहाँ किस तरीके से जा रही है। और अब पार्थिव विकिरण से वायुमंडल द्वारा अवशोषित 34 यूनिट्स को, मतलब जो 51 में से जो 34 यूनिट्स थी उनको समझ लेते हैं कि वो 34 यूनिट्स किस तरीके से अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूट हो रही हैं। तो 34 यूनिट्स में से 6 इकाइयाँ, मतलब 6 यूनिट जो हैं वो वायुमंडल द्वारा स्वयं, ये वायुमंडल है पूरा, उसके द्वारा ही अवशोषित हो जाती है। और इसमें से 9 यूनिट्स जो हैं वो संवहन द्वारा और 19 जो यूनिट्स हैं वो गुप्त ऊष्मा या लेटेंट हीट द्वारा अवशोषित हो जाती है। इस प्रकार हम देखते हैं कि वायुमंडल में 48 यूनिट्स का अवशोषण करके, जिसमें 34 यूनिट, ये जो 34 यूनिट्स है पार्थिव विकिरण की, वह 14 यूनिट्स जो हैं ये सौर विकिरण की अंतरिक्ष में लौटा दे रहा है। ये 48 यूनिट्स का ये हिसाब हो गया आपका। 14 plus thirty four is equal to forty eight। ये वाली 48 जो है वो ये दोनों यूनिट्स को मिला के ये 48 हो रहा है। और, और इस प्रकार पृथ्वी और वायुमंडल दोनों मिलाकर 65 यूनिट्स को अंतरिक्ष में भेजते हैं। इन दोनों का यूनिट का, इन दोनों यूनिट्स का जोड़ कितना हो गया, 65। ये सीधे अंतरिक्ष में आ गई 17 यूनिट, और ये दोनों मिलकर यहाँ भी ये अंतरिक्ष में आ गई, तो ये कितना हो गया, 65 यूनिट्स। इसको अंतरिक्ष में भेज रहे हैं तो इससे पृथ्वी और वायुमंडल द्वारा अवशोषित, पृथ्वी द्वारा अवशोषित कितनी यूनिट है ये, और वायुमंडल में जो भेजी जा रही है वो यूनिट्स कितनी है, 65।
Sixty five.
तो इस प्रकार इन यूनिट्स का हिसाब बराबर हो जाता है और इसी को हम पृथ्वी का ऊष्मा बजट या ऊष्मा संतुलन या हीट बैलेंस कहा जाता है। इस प्रकार पृथ्वी की सतह पर प्रवेश करने वाला सौरिक विकिरण तथा पृथ्वी से बाहर जाने वाले पार्थिव विकिरण की मात्रा हमेशा समान होती है और जिसके कारण ही पृथ्वी पर तापमान का संतुलन बना रहता है। तो ये हमारा पृथ्वी का ऊष्मा बजट है।